Hello friend, welcome to SD Tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग जीएस का आज अगला क्लास देखेंगे जो आपके उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल एल टी ग्रेड परीक्षा सुपर टेट परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये क्लास रोजाना रात्रि आठ बजे प्रोवाइड कराई जाती है। इसमें आने वाले सभी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, नवरत्न का क्या तात्पर्य है? पहला ऑप्शन है नौ बूटियाँ जिनमें हर्बल फ्यूल बनता है। दूसरा है नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के नवरत्न। तीसरा है सार्वजनिक क्षेत्र के वे नौ उद्योग जिन्होंने जिन्हें जो है पूर्ण स्वायत्तता प्रदान की गई है। और चौथा है सॉफ्टवेयर इक्विपमेंट के नौ घटक। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो नवरत्न से तात्पर्य होता है आपका सार्वजनिक क्षेत्र के वे नौ उद्योग जिन्हें पूर्ण स्वायत्तता प्रदान की गई है। ठीक है, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। यहाँ पे इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल आप लोग देख सकते हैं। भारत सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में नौ सार्वजनिक उद्यमों की पहचान की जो तुलनात्मक रूप से फायदे की स्थिति में थे और इनमें जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विशाल उद्यमों के रूप में उभरने की क्षमता थी। और बाद में इस संकल्पना का विस्तार जो है नवरत्न के ऊपर महारत्न तथा नवरत्न के नीचे क्रम से मिनी रत्न एवं मिनी रत्न सेकंड तक कर दिया गया। ठीक है, वर्तमान में दस महारत्न हैं और चौदह नवरत्न हैं एवं मिनी रत्न जो है एक दो कंपनियां हैं। ठीक है, तो कुल कंपनियों की कुल संख्या जो है वो तिहत्तर है, जिसमें दस महारत्न हैं और चौदह नवरत्न हैं। और जो नौ नवरत्न का कार्य होता है उसका अर्थ होता है, उसका तात्पर्य होता है वो सार्वजनिक क्षेत्र के नौ उद्योग को पूर्णतया स्वायत्तता जो प्रदान की गई थी उसी को नवरत्न कहा गया था। ठीक है, तो इसको आप लोग ध्यान से स्क्रीनशॉट लेकर के आप लोग एक दो बार देख लीजिएगा, ज़रूर इसको पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका अंशदान भारत के घरेलू उत्पाद में अधिक रहता है? कृषि एवं आनुषंगिक क्रियाएं, विनिर्माण विनिर्माण उद्योग, बिजली, गैस और जल आपूर्ति या सेवाएं। तो डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सबसे ज़्यादा अंशदान जो है सकल घरेलू उत्पाद में सेवाएं का रहता है, तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन सही होगा। भारत के सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक अंशदान जो है सेवा क्षेत्र का रहता है। वस्तुतः किसी भी देश की अर्थव्यवस्था जैसे जैसे विकसित होई होती जाएगी उसमें सेवा क्षेत्र का योगदान जो है बढ़ता जाएगा और कृषि क्षेत्र का योगदान जो है घटता जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, भारत में सबसे बड़े पचास तरल स्टॉक को प्रदर्शित करने वाले सूचकांक का अधि अभिधान क्या है? अभिधान है भारत में सबसे बड़े पचास तरल स्टॉक को प्रदर्शित करने वाले सूचकांक का अभिधान है बीएसई सूचकांक, एनएसई सूचकांक, निफ्टी सूचकांक या मूल्य सूचकांक। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो वो है निफ्टी सूचकांक। ठीक है, निफ्टी सूचकांक के अंतर्गत जो है पचास तरल स्टॉक को प्रदर्शित करने का सूचकांक अधिमान रहता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। निफ्टी जो है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, इस पर सूचीबद्ध रूप से जो है पचास प्रमुख शेयरों का सूचकांक होता है और निफ्टी दो शब्दों से मिलकर बना है, नेशनल और निफ्टी। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दो सूची दिया हुआ है, इधर नदी है और उनकी सहायक नदियों से आपको मिलान करना है। तो गंगा की सहायक नदी कौन सी है? तो गंगा की सहायक नदी है सोन। गोदावरी की सहायक नदी कौन होती है? तो गोदावरी की है मंजरा, कृष्णा की भीमा, यमुना की केन। ठीक है, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा चार तीन एक दो, ये वाला कूट आपका सही हो जाएगा। इन चारों नदियों की सहायक नदियाँ आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा, जितनी भी सहायक नदियाँ हैं। तो कौन सा कूट में सही हो जाएगा, यहाँ देख लीजिए नीचे डी वाला कूट आपका सही हो जाएगा, चार तीन एक दो। ठीक है, एक बार फिर से देख लीजिए, गंगा की सोन है, गोदावरी की मंजरा है, कृष्णा की भीम है, यमुना का केन है। अगला क्वेश्चन है, दो सूची इसमें भी दिया हुआ है, इसको मिलान करना है। इधर बीमारी है, उससे होने वाले जो जीवाणु है उसको मिलान करना है। तो मलेरिया किससे होता है? तो मलेरिया जो है ये चीता मच्छर से होता है। ठीक है, चीता मच्छर से मलेरिया होता है। तो ए में आपका सही हो जाएगा चार। कालाजार किससे होता है? तो कालाजार जो है क्यूलेक्स से होता है। ठीक है, क्यूलेक्स से कालाजार होता है। तो बी में आपका हो जाएगा एक। डेंगू किससे होता है? तो डेंगू जो है एनाफेलिस से होता है, एनाफेलिस से होता है। तो सी में आपका दूसरा सही हो जाएगा।
और एनसेफलाइटिस, एनसेफलाइटिस किससे होता है? तो ये सैंड फ्लाई से होता है, ठीक है। तो यहाँ पे चार में आपका डी में आपका हो जाएगा तीन। तो चार एक दो तीन किसमें है? यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कूट में चार एक दो तीन आपका कोट नंबर सी में है, तो कोट नंबर सी आपका इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। ये चारों बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ये किसी न किसी परीक्षा में आपको ज़रूर देखने को मिल जाएगा। तीन चारों को आप लोग याद रखिएगा। मलेरिया चीता मच्छर, कालाजार क्यूलेक्स, डेंगू एनाफेलिस और एनसेफलाइटिस जो है सेंट फ्लाई, ठीक है। तो इसको आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के याद कर लीजिएगा। डिटेल में देखना चाहते हैं तो यहाँ देख सकते हैं मलेरिया रोग जो है प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ परजीवी द्वारा होता है, जिसका वाहक मादा एनाफेलिस मच्छर है। कालाजार रोग जो है लीशमैनिया नामक प्रोटोजोआ परजीवी के द्वारा होता है, जिसका वाहक बालू मक्खी या सैंड फ्लाई है, ठीक है। तो कालाजार का सैंड फ्लाई है। और डेंगू रोग जो है हड्डी तोड़ ज्वर भी कहते हैं, यह एक प्रकार के विषाणु के संक्रमण से होता है, जिसे एडीज इप्टिजी एडीज एफ्लोटिक्स नामक जो है मच्छरों से फैलता है, तो इसी को चीता मच्छर भी कहते हैं, ठीक है। तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। क्यूलेक्स, यहाँ पे कुछ गलत हो रहा है, आप लोग ध्यान में दे दीजिएगा। और इसमें देख सकते हैं कि क्यूलेक्स या एडीज़ या टाइगर मच्छर के नाम से भी जानते हैं, तो ये भी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और जापानी जो एंसेफलाइटिस एक विषाणु जनित रोग है, जिसका वाहक जो है क्यूलेक्स प्रजाति के मच्छर होते हैं। तो इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार, पूरा अच्छे तरीके से एक बार जो है इसको पढ़ लीजिएगा। कूट में जो है कुछ गलती हुआ है, क्योंकि कूट इसका सही दिया हुआ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मलेरिया जो है ये ना ये ना फेलिस है, तो यहाँ पे ए में भी दो कहीं दिया नहीं हुआ है, ठीक है। तो इसको आप लोग जो है एक बार इससे पढ़ के जो है अच्छे से आप लोग मिलान कर लीजिएगा और इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी परिभाषित नहीं है? सूचना प्रौद्योगिकी परिभाषित नहीं है। लॉगिन, मॉडेम, पासवर्ड, पिनाका नहीं पूछा है, तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। पिनाका जो है ये सूचना प्रौद्योगिकी नहीं है।
पिनाका जो है एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर प्रणाली है, ठीक है, जो रक्षा प्रौद्योगिकी से संबंधित है। ये जो है रक्षा प्रौद्योगिकी से संबंधित है। और जो लॉगिन है, मॉडम है, पासवर्ड है, ये सभी जो है किससे हैं? सूचना प्रौद्योगिकी से हैं। तो इसको आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त की पदधारण अवधि है। लोकायुक्त की पदधारण की अवधि क्या है? पाँच वर्ष, चार वर्ष, सात वर्ष, आठ वर्ष। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका आठ वर्ष। उत्तर प्रदेश लोकायुक्त और उप लोकायुक्त अधिनियम 1975 के तहत जो है लोकायुक्त अथवा उप लोकायुक्त की पदधारण अवधि उसके पदधारण करने की तिथि से जो है छः वर्ष निर्धारित थी। लेकिन वर्ष 2012 में जो है उत्तर प्रदेश लोकायुक्त और उप लोकायुक्त संशोधन अधिनियम 2012 के द्वारा इसकी पदधारण अवधि जो है छः वर्ष से बढ़ा करके जो है आठ वर्ष कर दिया गया। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस देश के राजनैतिक नेतृत्व को प्रिंसलिंग नाम से जाना जाता है? किस देश के राजनैतिक नेतृत्व को जो है प्रिंसलिंग नाम से जाना जाता है? जापान, थाईलैंड, चीन, बेल्जियम। तो चीन के राजनैतिक नेतृत्व को जो है प्रिंसलिंग नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। क्यों प्रिंसलिंग नाम से जाना जाता है? क्योंकि शासक जो है कम्युनिस्ट पार्टी में पदानुक्रम से सर्वोच्चता निर्धारित होते हैं, इसलिए जो है वहाँ से इसे प्रिंसलिंग के नाम से जाने जानते हैं। मशरूम क्या है? कवक है, पौधा है, पशु है, बैक्टीरिया है। तो मशरूम एक कवक है जिसको हम खाद्य के रूप में, सब्जी के रूप में जो है इसका उपयोग करते हैं। तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किस एक का कथन है कि संविधान को संघात्मकता के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है? ये किसने कहा था? डी डी बसु ने, के एम मुंशी ने, बी आर अंबेडकर ने, ए के अय्यर ने। तो ये कहा था भीमराव अंबेडकर ने, ठीक है। इन्होंने कहा था संविधान को संघात्मकता के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है। डॉक्टर अंबेडकर ने यह स्वीकार किया था कि संविधान को संघात्मकता के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है तथा यह एकीकृत और संघात्मक दोनों ही है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।